Good morning plus two class. तो आगे हम अपने नोट्स के ऊपर आते हैं। अभी तक हमने न्यूमेरिकल किए थे एक्सरसाइज के, जो हमारे इलेक्ट्रोलाइसिस से रिलेटेड थे। आगे हम बात करते हैं रेजिस्टेंस क्या होता है। तो रेजिस्टेंस के ऊपर बात करें तो अगर किसी वायर में करंट फ्लो कर रहा है तो उस वायर में उस फ्लो ऑफ करंट या फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, विरोध भी होगा, अपोज भी होगा। तो उस अपोज को हम क्या कह रहे हैं, रेजिस्टेंस कह रहे हैं। तो ये क्या होगा, it is the oppose of the flow of current. Unit of resistance is equal to ohm. आपने टेंथ क्लास में ही पढ़ा होगा कि जो रेजिस्टेंस है उसकी यूनिट होती है ओम। इसका सिंबल यहां पर देखें ये है, या फिर ओ एच एम भी लिख सकते हैं आप। अब रेजिस्टेंस के लिए जो हमारे पास फॉर्मूला होता है, क्योंकि रेजिस्टेंस किन बातों पर डिपेंड करता है, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होगा R is equal to rho into L by A. तो रो जो होता है वो रेजिस्टिविटी होती है जो नेचर ऑफ मटेरियल पे डिपेंड करती है। एल है लेंथ ऑफ कंडक्टर और ए है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। तो जितना लंबा तार होगा उसका रेजिस्टेंस उतना ज्यादा होगा, और जितना मोटा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जितना ज्यादा होगा, जितना मोटा तार होगा उसका रेजिस्टेंस उतना कम होगा। तो इन बातों पर, यानी नेचर के ऊपर, लेंथ ऑफ कंडक्टर और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, इनके ऊपर रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। आगे हम बात करते हैं रेजिस्टिविटी क्या होती है। अब इस फॉर्मूले के अनुसार अगर हम देखें तो अगर मैं L और A को वन वन यूनिट ले लूं तो रो R के बराबर होगा। तो मतलब रेजिस्टेंस किसके बराबर होगा, सॉरी रेजिस्टिविटी किसके बराबर होगा, रेजिस्टेंस के बराबर होगा। कब? जब लेंथ और area of cross section one unit हो, या फिर वॉल्यूम ऑफ हमारे पास कंडक्टर क्या हो, वन यूनिट हो, तो उस दौरान हमारे पास resistance is equal to resistivity. तो मतलब it is equal to the resistance. Resistivity क्या होगी, it is equal to the resistance. कब? When the volume of conductor is one unit, या फिर हम कह सकते हैं L is equal to one और A is equal to one. अब यहां पर हम बात करें यूनिट ऑफ रेजिस्टिविटी की बात करें तो इसी फॉर्मूले से हम रेजिस्टिविटी निकालते हैं। L और A को R की तरफ ले गए हैं तो हमारा फॉर्मूला हो जाएगा rho is equal to R into A by L. R की यूनिट हमने अभी बात की थी ओम होती है। एरिया की यूनिट होती है, अगर हम एसआई सिस्टम में बात करें तो मीटर स्क्वायर, और लेंथ की होती है मीटर। तो एक मीटर से एक मीटर कैंसिल आया और यहां से आया ओम मीटर। तो रेजिस्टिविटी की जो यूनिट हुई वो हुई ओम मीटर। आगे हम बात करते हैं कंडक्टेंस के बारे में। कंडक्टेंस रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल होता है, उल्टा होता है। तो हम ये कह सकते हैं it is the reciprocal of the resistance.
कंडक्टेंस का सिंबल होता है यहाँ जी, तो जी बराबर होता है वन बाई are. तो यूनिट ऑफ कंडक्टेंस हम बात करें तो जो रेजिस्टेंस की यूनिट होगी ये क्या होगी, उससे उल्टी होगी। तो यहाँ देखें आर की जगह मैं ओम पुट करूँ तो रेजिस्टेंस की यूनिट आई पर ओम। पर ओम को एस साइमन भी कहा जाता है। तो यहाँ पर हम बात करें, जिस प्रकार हमारा रेजिस्टेंस का फॉर्मूला था R is equal to rho into L by A, उसी प्रकार हमारे पास कंडक्टेंस का फॉर्मूला है G is equal to kappa into A by L. क्योंकि यहाँ पर देखें अगर उस फॉर्मूले के हिसाब से अगर हम देखें तो जो कापा होगा वो वन बाई रो के बराबर होगा, रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल होगा। तो यहाँ हम बात करें कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी होगा कापा, तो ये किसके बराबर होगा? Conductivity it is equal to the conductance, ये कंडक्टेंस के बराबर होगा जब ए और एल क्या हो one unit, when volume of conductor is one unit या फिर लेंथ और या फिर area of cross section is one unit. तो ये आ गया हमारे पास कंडक्टिविटी। आगे हम बात करते हैं इसके बाद हमारे पास, या फिर इन्होंने यहाँ पर हम देखें तो कंडक्टिविटी और किसके बराबर होगी, it is the reciprocal of the resistivity, यह रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल होगा। तो इसकी यूनिट भी हम देखें तो यहाँ पर kappa is equal to one by rho, तो रो की जो यूनिट थी वो थी ओम मीटर, तो रजिस्ट कंडक्टिविटी की जो यूनिट होगी वो होगी पर ओम पर मीटर। अभी हमने पीछे डिस्कस किया था कि पर ओम को हम साइमन भी कह सकते हैं, तो साइमन पर मीटर भी हम लिख सकते हैं यहाँ पर। आगे हम बात करते हैं conductivity is also the specific conductivity. Conductivity को स्पेसिफिक कंडक्टिविटी भी कहा जाता है। तो चलो हम एक और टाइप से डिफाइन करते हैं इसे। स्पेसिफिक कंडक्टिविटी क्या होगा? स्पेसिफिक कंडक्टिविटी किसी एक यूनिट वॉल्यूम इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन की कंडक्टेंस को हम स्पेसिफिक कंडक्टिविटी कहेंगे। अभी हमने पीछे किया था जिसका हमारे पास एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन और लेंथ एक यूनिट हो तो उसका वॉल्यूम भी क्या होगा, एक यूनिट होगा, तो उसकी कंडक्टेंस को हम कंडक्टिविटी या स्पेसिफिक कंडक्टिविटी कहेंगे। आगे हम बात करते हैं इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी क्या होगी। इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी के बारे में हम बात करें तो किसी भी वॉल्यूम के अंदर इलेक्ट्रोलाइट का कोई भी वॉल्यूम ले लें, एक लीटर, दो लीटर, तीन लीटर, हजार लीटर, कितना भी लें, अगर हम उसमें एक gram equivalent weight electrolyte dissolve करते हैं तो उसकी जो कंडक्टेंस होगी वो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी कहलाएगी। तो कहेंगे equivalent conductivity is the conductance of any volume containing the one gram equivalent weight of electrolyte. Equivalent conductivity का जो फॉर्मूला होगा उसके लिए सिंबल है लैम्डा ई क्यू।
लैम्डा ई क्यू जो बराबर होगा वो होगा स्पेसिफिक कंडक्टिविटी गुना में 1000 बटे में normality, it is depend upon the normality. अब यहाँ से हम कंसंट्रेशन देख रहे हैं, नॉर्मेलिटी जितनी ज्यादा होगी इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी उतनी कम होगी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है यहाँ से। अगर मैं यूनिट ऑफ लैम्डा ई क्यू की बात करूँ, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी की बात करूँ, तो यहाँ से देखें, जो हमारे पास स्पेसिफिक कंडक्टिविटी की यूनिट थी साइमन पर मीटर, ये यूनिट लेस होगा, और नॉर्मेलिटी की यूनिट होगी gram equivalent weight per litre of the solution. तो इनकी वैल्यू पुट की, तो पर लीटर को मैं यहाँ पर या फिर इसको मैं ऊपर ले जाता हूँ, 1000 लीटर हो जाता है। 1000 लीटर जो होता है 1 मीटर क्यूब के बराबर होता है, तो मैं उसकी जगह 1 मीटर क्यूब रखता हूँ। तो ऊपर गया यहाँ पर 1 मीटर क्यूब और ये पर मीटर कटकर आ गया मीटर स्क्वायर, तो बन गया साइमन मीटर स्क्वायर ग्राम। अब ये ऊपर गया हमारे पास में तो ग्राम इक्विवेलेंट पर ग्राम इक्विवेलेंट, यहाँ पर क्या रहेगा पर ग्राम इक्विवेलेंट, क्योंकि नीचे से गया है ऊपर, तो ये हो जाएगा माइनस का 1। हमारे पास आगे हम बात करते हैं मोलर कंडक्टिविटी के ऊपर बात करते हैं। तो मोलर कंडक्टिविटी के ऊपर बात करें तो ये क्या होगा हमारे पास में, अब हमारे पास एक सॉल्यूशन है, कितना भी वॉल्यूम का ले लें तो उसके अंदर अगर हम one molar, one molecular weight electrolyte या ग्राम मोलिकुलर वेट कह लें या 1 molar mass of the electrolyte उसमें डिसॉल्व कर दें तो उसकी जो कंडक्टिविटी होगी वो हमारे पास मोलर कंडक्टिविटी कहलाएगी। तो molar conductivity is the conductance of any volume containing the 1 molar mass of the electrolyte. Lambda M से रिप्रेजेंट करते हैं। जहाँ पर हमारा इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी में मोलैरिटी आया है वहाँ पर हमारा सॉरी नॉर्मेलिटी आया था, वहाँ मोलैरिटी आ जाएगा। तो स्पेसिफिक कंडक्टिविटी इंटू 1000 बटे में मोलैरिटी। अगर हम इसकी यूनिट के ऊपर बात करें तो उसी प्रकार साइमन मीटर स्क्वायर पर मोल ये हमारे पास इसकी यूनिट रहेगी। तो इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक ये खत्म होता है।